नमस्कार दोस्तों आज है 14 अक्टूबर और 14 अक्टूबर के काफी important update जो कि हमारे सामने आया और मैंने सब्सक्राइब से शेयर करूँ देखिए money control के websites पे आप जाएंगे तो आज आके ये news आपको हिंदी वर्सन पे मिलेगा आप language जैसे ही change करेंगे तब आपको ये news मिलेगी ये 13 तारीक को मतलब कल ये published हुई है और इसमें भूसन power and still limited के खिलाप कुछ कारवाईयां हुई है और कुछ समपत्ती के खिलाप में money laundering act 2002 के तहत इसमें 4,025 करोड रुपे के अंचल समपत्ती अटेच की है देखिए ED informants direct rate ने भूसन power still limited बीपी सेल के खिलाप ये वो बीपी सेल नहीं है भारत पेट्रोलियम कार्पोरेशन लिमिटेड ये भूसन power and still limited के खिलाप money laundering act 2002 के तहत 4,025 करोड की अंचल समपत्ती अटेच किये ED ने अधिकारियों से मिली जानकारी के मुताबित ये कारवाई कमपनी के तरफ से किये गए bank कर्ज घोटाले से जुड़ी money laundering की जाच के दोरान की गई है इस अटेच समपत्ती में कमपनी की उडिसा में building, plant, missionary सामिल है इसके अलावे ED ने अधिकारियों ने अभी और भी समपत्ती जब्त करने की संभावना जताई है तो ये काफी bad news हो सकता भूसन power and still limited में आप 14 तरीक को इस पे नजर बना के रखिए आपको ये intraday में ही बहुत ज़्यादा downfall देखने को मिलेगा इस नहीं हो इसके बाद तो gap down open होना चाहिए और काफी नीचे तरी जा सकता ये stock क्योंकि छोटी मोटी ये रकम नहीं है और अभी और भी अनुमान है तो ये काफी important होगा जो इन जो लोग इस share के actual में share को buying करके holding करके रखे हैं उनको दिक्कत का सामना हो सकता है देखिए ED के तरफ से जारी किये एक बयान में कहा गया कि BPCL ने कई बैंकों से lawn के तोर पर लिए गया पैसे को बैमानी से निकालने के लिए कई तरीकों का उप्यों किया था Company के पूर्व CMD संजय सिंगाल ने पद पर रनने के दोरान बैंकों से कर्च के तोर पर मिले फंड को इधर उधर घुमाकर 695 करोड रुपय के बड़ी रकम को अपने परिवार में long term capital gain LTCG के रूप में दिखाया था बता दे कि LTCG के तहद income tax में छूट मिलती है ED ने भी भूशन इस्टिल के किलाब CBI के तरफ से दर्ज की गई FIR के आधर पर Money Lundering मामला दर्ज किया था Money Lundering वही जो पहले अभी हुआ है वो पहले भी इस चीज को Money Lundering Act 2002 के तहद इसमें 425 करोड के आसपास में गोटाले का सामना हुआ है अभी तक और आगे और भी संभावनाई जताई जारी है जो कि काफी और काफी बुरा असर पड़ सकता है इस स्टॉक पर यहां पर इडी ने किलियरली बताया कि अधिकारियों ने अभी और भी संपती जप्त करने की संभावनाई जताई है इनका जो प्लांट है कौन से जगह पर थी इस संपती को मेसिनरी शामली है तो काफी इंपोर्टेंट होगा उनलोगों के लिए जो इसके शेयर होलडैर还 जिन्होंने इस शेयर को उठाए रखा देखिए इसी तरह से स्टॉक मार्केट में हम लोगों को एक बहुत ही संभावना बहुत ही सावधानी बरतनी पड़ती है कब किस स्टॉक में कौन सी बाते निकल खाज़े यह हमारे जैसे इन्वेस्टर्स की कोई गलती नहीं है यह कंपनीज की परफोर्मेंस कंपनीज की मैनेजिमेंट की गलती है इसमें आप अपने आपको कभी दो स्टॉक पे अगर बहुत ज़्यादा डाउनफॉल होता है तो आप इससे निकलने की पूरी कोशिस कीजिएगा क्योंकि देखिए कोई भी स्टॉक जिस स्टॉक पे एक बार गलत तरीके से इल्जाम लग जाते हैं उसके बाद उसे स्टॉक का ऊपर उठना काफी मुश्किल हो जाता है तो आप अगर आसपास में ही कहीं पर समल जाईएगा तो हो सकता आगे किसी दूसरे स्टॉक में पैसे को बना लीजेगा आपको ऐसे सोचना है ना कि इसी स्टॉक पर पैसे को रिकॉबर करने के बारों में सोचना तो हमारे जैसे चोटे इन्वेस्टर्स सकते हैं और बड़े बड़े जो मचली है वो इस तरह की जो मतलब इनको घाटा होता वो दूसरे स्टॉक से निकालने के सोचते हैं तो यह समझ की बात है पाकि मर्जी आपकी क्योंकि पासा आपका प्रॉफिट आपको होगा लॉस आपको होगा तो ब्लेम हमें ना कीजिए हमारा यही डिस्कुलोजर है आप चाहे तो इसे होल्ड भी कर सकते हैं चाहे तो इसी स्टॉक से आपकी रिकोबरी कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं वाटेबर वांट तो डू लेकिन हमने कहा हमें अगर कोई पूछेगा तो हम वही करेंगे जो हमने कहा है तो चलिए इस वी वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक किजिए साधी चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकिसन अब तक मिल जाए थैंक यू थैंक यू वेरी मच पर वाचिंग दिस वीडियो अगें और हमारे चैनल पर विजिट करने के लिए आपक प्रिम यू जितांगो अबयू और हमार